Hi, this is N H Green from GREENE ENGLISH. आज हम story of English chapter fifth modern English का अध्ययन करेंगे। इसमें हम Modern English, वोकेबुलरी और बहुत से वर्ड्स जो है सिक्सटीन एंड सेवनटीन सेंचुरी में जो बोरो किए गए उनकी जानकारी और Grammar और Modern English Literature और आखिर में हम कंक्लूजन देखेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Chapter 5, Modern English. The English from 1500 AD till now is called Modern English. 1500 साल के बाद अब तक जो है Modern English इस पीरियड को हम कहते हैं। It is now practical to divide this period into Modern English first and second for the simple reason that social, technological and political development in and outside England in the last 500 years have affected the structure and the use of English. यह जो है काफ़ी प्रैक्टिकल होगा, व्यवहारिक होगा इसे दो भाग में डिवाइड करना, एक Modern English फर्स्ट और Modern English सेकेंड में। और इसका सिंपल रीजन यह है कि कुछ बहुत से सामाजिक चेंजेस और टेक्नोलॉजिकल चेंजेस हुए, पॉलिटिकल डेवलपमेंट हुए इंग्लैंड के बाहर और इंग्लैंड के अंदर भी। और ये 500 साल में जो है, लास्ट 500 साल में यह English के स्ट्रक्चर को काफ़ी ही इफेक्ट किया, प्रभाव डाला। Okay, but its basic nature has not altered much. लेकिन इसका जो बेसिक नेचर था, जो प्रवृत्ति बेसिक था, वो नहीं बदला, ऑल्टर मीन्स नहीं बदला। It is interesting to chart the course of this language over the years and understand how it has established itself in the world uh, as an international link language and a powerhouse of literary activity. यह काफी रोचक होगा टू चार्ट, एक चार्ट बनाना, the course of the language, language के समय को, काल को, ईयर्स के साथ, एंड अंडरस्टैंड और समझना कि कैसे यह खुद एक ऐसा लैंग्वेज एस्टैब्लिश होता है जो पूरे वर्ल्ड को जो है, यानी एक इंटरनेशनल लिंक लैंग्वेज पूरे वर्ल्ड को एक दूसरे से जोड़ता है और ये पूरे लिटरेरी एक्टिविटी का एक पावर हाउस है, एक स्टोर हाउस है। Okay, today English occupies an enviable position as the official language in all world forums uh, such as the UNO and all its subsidiary units. आज जो है English एक बहुत ही इनवेबल पोजीशन, बहुत ही डीप पोजीशन रखता है, ऑक्यूपाई करता है एक ऑफिशियल लैंग्वेज में जिसमें सारे वर्ल्ड के फोरम, फोरम्स बोलते हैं कोई सभा या संस्था या मीटिंग जिसमें जो है बात की जाए तो वो फॉरम होता है। तो पूरे वर्ल्ड लेवल पे जो मीटिंग हो उसमें यही जो है एक ऑफिशियल लैंग्वेज की तरह काम करता है, जिसमें आपका UNO, UNO United Nations of Organisation, इसकी जो एस्टैब्लिशमेंट हुई थी 1945 में, हिंदी में इसे संयुक्त राष्ट्र संघ कहते हैं, और उस वक्त 51 कंट्रीज जो है उस वक्त थी। और ये जो कंट्रीज हैं ये इन्होंने एक ओथ लिया कि अब जो है हम इंटरनेशनल पीस एस्टैब्लिश करेंगे, शांति और सिक्योरिटी पूरे वर्ल्ड में एस्टैब्लिश करेंगे। अभी इसके 195 मेंबर्स हैं और इसकी जो सब्सिडियरी यूनिट यानी सहायक जितने भी इकाइयां हैं वो उनमें सब में ऑफिशियल जो लैंग्वेज है वो इंग्लिश ही है। WHO यह वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, ये भी यूनाइटेड नेशन का जो है एक ऑफिशियल एजेंट है और यह वर्ल्ड हेल्थ पे पूरी तरह से वर्क करता है, इंटरनेशनल हेल्थ को यह ध्यान में रखता है। ओके, आईएमएफ, आईएमएफ जो है यह इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, यह जो है एक ऑर्गेनाइजेशन है और इसके अंदर 189 कंट्रीज जो हैं वो पूरे आते हैं। और इसमें जो है देखा जाता है कि जो ग्रोथ हो, इकोनॉमिकल जो ग्रोथ है वो बिल्कुल सही रहे और गरीबी को ज़्यादा से ज़्यादा रिड्यूस किया जाए और हर जगह जो है एम्प्लॉयमेंट को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा दिया जाए। Okay, SAARC, SAARC South Asian Association for Regional Cooperation, और इसमें जो इसके जो कंट्रीज हैं वो इंडिया है, बांग्लादेश और द मालदीव, उसके अलावा पाकिस्तान, श्रीलंका, ये और भी हैं। तो ये कंट्रीज जो हैं ये सार्क के सारे जो हैं मेंबर हैं। ओके, और ये South Asian country, South Asian countries में ये वर्क करती हैं। आईएलओ यह भी एक यूनाइटेड नेशन से, से रिलेटेड है और आईएलओ इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, ये पूरे लेबर को जो है ऑर्गेनाइज करती है, उनके प्रति जो भी इंटरनेशनली जो भी प्रॉब्लम्स होता है उनको ये सॉल्व करती है लेबर से related. Okay, etcetera are all using English. ये सारी जितनी भी फॉरम्स, ऑर्गेनाइजेशंस, ये ऑफिशियल लैंग्वेज में इंग्लिश ही हेल्प करता है। इन इंडिया टू, इंडिया में भी we are greatly dependent on English for official. किसी भी ऑफिशियल वर्क के लिए हम पूरी तरह से इंग्लिश पर ही आश्रित होते हैं।
Social and commercial purpose, social हमारा पर्पस हो, सामाजिक हो या व्यापारिक कमर्शियल पर्पस हो, हम English पे डिपेंड होते हैं। Globalization has further strengthen the requirement of learning and using English for everyday activities. Globalization जो है, ग्लोबलाइजेशन कहते हैं सारे वर्ल्ड को ग्लोब की तरह बना देना, मुट्ठी में ला देना, सारे कंट्री एक दूसरे से बहुत ही करीब हो जाना, उनके अंदर जो भी व्यापार हो या कोई भी चीज़ बहुत करीब होना, उसे ग्लोबलाइजेशन कहते हैं। हैज फर्दर, यह आगे जो है स्ट्रेंथन यानी मजबूत बनाया, किस चीज़ को, English लैंग्वेज को मजबूत बनाया, क्योंकि English जो है यह हमारी एवरीडे एक्टिविटीज में भी इस्तेमाल होती है। The Indians are quick learner of the language. Indians जो होते हैं इस लैंग्वेज को बहुत आसानी से सीखते हैं, क्योंकि एज डिस्कस्ड अर्लियर, हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है, we belong to the same Indo European family. जो ये इंडो यूरोपियन फैमिली की ही लैंग्वेज है English. ओके, कैसे है English? इंडो यूरोपियन फैमिली के लैंग्वेज में कुछ देखें, जैसे French language, Greek language, Persian है, uh, उसके अलावा uh, आप सेक्शंस वाले जो हैं वेस्ट सेक्शन से कैसे होते हुए English, जर्मनिक लैंग्वेज से होते हुए English, तो ये संस्कृत हमारी, तो इसलिए यह काफ़ी करीब है और हम क्विक लर्नर हैं, हम इंडियंस जो हैं काफ़ी क्विक लर्नर हैं। English is being taught and learned with all seriousness in country such as China, Japan, Korea and Indonesia. English जो है सिखाई जाती है और पढ़ाई जाती है बहुत ही सीरियसनेस के साथ, गंभीरता के साथ कुछ कंट्री जिसमें चाइना है, जापान है, कोरिया है और इंडोनेशिया है। The Indian advantage of knowing, speaking and writing correct English will gradually disappear. In the future generation of young India do not seriously take up the challenging task of mastering a world language. Indian जो एडवांटेज है सीखना, बोलना और लिखना करेक्ट English, यह धीरे धीरे जो है फ्यूचर में डिसअपियर हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि जो यंग इंडियंस हैं, नौजवान जो हैं, वह इसे सीरियसली नहीं लेते, गंभीरता से नहीं लेते इस चैलेंज को, इस टास्क को कि वर्ल्ड लैंग्वेज में वह एक मास्टरी प्राप्त कर सकें। Okay, the development of modern English first, modern English first के विकास में was largely helped by the introduction of the printing technology in 1476, जिसमें काफ़ी हेल्प किया प्रिंटिंग प्रेस का जो डेवलपमेंट हुआ 1476 में विलियम कैक्सटन के द्वारा, लास्ट चैप्टर में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। ओके, वेस्टमिनिस्टर एबे के अंदर this establishment standards form of English spelling and pronunciation.
यह एस्टेब्लिशमेंट जो है यह पूरी तरह से English के स्टैंडर्ड फॉर्म को बनाया स्पेलिंग में और प्रोनाउंसिएशन में। अब वेरिएशन जो है कम दिखने लगे, यानी वेरिएशन का मतलब जो चेंजेस हैं वो कम दिखने लगे। It also allowed opportunity to more people to write and give wider circulation to their writing. यह अलाउ करता है, यानी बहुत हेल्प करता है, ये एक अपॉर्चुनिटी में हेल्प करता है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो लोग लिखें और उनकी जो लिखे हुए वर्क हैं उनका सर्कुलेशन यानी परिचालन जो है ज़्यादा से ज़्यादा जगहों पर हो, वाइडर जगहों पे हो। This was facilitated by the rise of literacy in England, and by the end of 17th and 18th century the reading public had grown considerably. यहाँ पे यह this was facilitated by the rise of literacy, यह लिटरेसी के साथ और आसान बनता गया, ओके, या लिटरेसी में यह बहुत ही सु, सुगमता हासिल करने में हेल्प किया इन इंग्लैंड में, और 17 और 18 सेंचुरी के एंड तक जो है रीडिंग पब्लिक जो बड़े पैमाने पे लोग हैं पढ़ना वो शुरू कर दिए प्रिंटिंग प्रेस के एस्टेब्लिशमेंट की वजह से। Other major factor contributing to the growth of the language was the development of England. और दूसरा सबसे जो कंट्रीब्यूटिंग uh, फैक्टर था, यानी कंट्रीब्यूटिंग uh, मतलब योगदान देने वाला जो फैक्टर था वो ये लैंग्वेज के ग्रोथ में वह यह था कि इंग्लैंड जो है वो पूरी तरह से डेवलप एक कंट्री की तरह उभरा, जिसके पास एज अ मारटाइम पावर, जिसके पास समुद्री पावर थी, और the expansion of British Empire, British Empire के फैलाव के कारण और जो ग्रोथ ऑफ कॉमर्स, कॉमर्स के ग्रोथ, इंडस्ट्री एंड कम्युनिकेशन, ये बढ़ने की वजह से जो है वह English लैंग्वेज जो है वह काफ़ी डेवलप हुआ। Two major well known events in Europe, दो सबसे मेजर जो है वेल नोन जो इवेंट्स थे यूरोप के अंदर घटना थे, उनमें एक था रिनासा, इसको रिनेसेंस, और दूसरा रिफॉर्मेशन था। हैड फार रीचिंग इफेक्ट, बहुत दूर तक इसके प्रभाव को English लैंग्वेज पे प्रभाव डालते हैं। अब यहाँ पे रिनासा और रिफॉर्मेशन, वैसे ये तो काफ़ी एक पूरी तरह से English Literature में एक चैप्टर ही रिनासा और रिफॉर्मेशन पे, तो ये काफ़ी लंबा लंबी वीडियो बन जाएगी, लेकिन फिर भी रिनेसा को जो है हम थोड़ा सा देख लेते हैं। रिनेसा जो है फोर्टीन से सिक्सटीन सेंचुरी के बीच, यह इटली के अंदर जो इसे हिंदी में हम पुनर्जागरण भी कहते हैं, और इसमें यह था कि 1453 एडी में कुस्तुतुनिया का पतन हो गया। कुस्तुतुनिया कहने का अर्थ यह हुआ कि रोमन एम्पायर पूरी तरह से कुस्तुतुनिया पर हावी थी, लेकिन तुर्की के हमले के बाद उनको हटना पड़ा और वहाँ के जितने भी स्कॉलर्स थे वो डर कर जो है फ्लोरेंस भाग गए इटली के अंदर, और वहाँ जाकर वो पुराने जितने भी वर्क थे जो यूनान के वक्त ग्रीक के वर्क थे काफ़ी पुराने, जिसमें ह्यूमन को तरजीह दी गई थी, तो उसका लगे अध्ययन करने, उसे फैलाने। उसमें एक पेट्रार्क भी था जिसने ह्यूमनिज्म भी इस्टेब्लिश की गई। और अब जो सेंटर्ड हो गया वह मानव को सेंटर में रखा गया, क्योंकि रिलीजन जो है, रिलीजन को थोड़ा सा, रिलीजन में गॉड का जो सेंटर था वहाँ पे अब गॉड के सेंटर को हटा दिया गया पूरी तरह से, यानी गॉड के अलावा जो है मानव को सेंटर में रखा गया, इसे ही हम रिनासा कहते हैं। यहाँ पे मनुष्य जो है पूरी तरह से एक जागरण शुरू हुआ लर्निंग के प्रति, कि मनुष्य जो है अब सीखेगा। पहले मनुष्य जो भी सीखता था वो धर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से सीखता था, लेकिन यहाँ से जो है वो वह इंडिविजुअल सीखना शुरू किया। और इसमें एक वर्क है जो इरेस्मस का प्रेज ऑफ फॉली, इसमें चर्च के बारे में काफ़ी नेगेटिविटी है। यह भी वर्क जो है, तो यहाँ से जो है यहाँ पे मनुष्य का सेंटर हो जाना और मनुष्य के अंदर जो है नॉलेज अब सेल्फ सेंटर्ड लेना, तो ये जो है यही पुनर्जागरण यानी रिनेसा और रिनेसेंस पीरियड ये कहलाता है। और रिफॉर्मेशन को अगर हम देखा जाए तो रिफॉर्मेशन में भी दो नाम, एक नाम जो है इरेस्मस का और दूसरा नाम मार्टिन लूथर, जिसने धर्म सुधार सुधार आंदोलन के लिए बहुत कुछ किया। तो यहाँ पे धर्म सुधार आंदोलन कहने का अर्थ ये हुआ कि जैसे रोमन कैथोलिक, जब सारे चर्च जो है रोमन कैथोलिक थे तो उसमें बहुत ऑर्थोडॉक्स था, यानी अगर आपको आपको कन्फेशन करना है, माफ़ करना है तो आप माफ़ करवाना है तो आपको पोप के पास जाना होगा, यानी पुजारी जो चर्च के होते हैं तो वो जो है गॉड से माफ़ी करवाएंगे, बीच में मीडिएटर बने रहते थे और बहुत सी चीज़ को अपने हिसाब से करते थे। तो मार्टिन लूथर जो है वो कहा नहीं ये सब चीज़ गलत है, अब डायरेक्ट गॉड से कनेक्शन होना चाहिए। तो वैसे तो वहाँ से जो है मार्टिन लूथर वो धर्म सुधार आंदोलन पे काफ़ी काफ़ी मेहनत किया, जिसकी वजह से काफ़ी उस, उसे धमकी भी मिली और जान से मारने का काफ़ी उसके पास खतरा भी बना रहा। तो ये जो है धर्म सुधार आंदोलन और ये रिनेसा पुनर्जागरण, ये दोनों जो है English लैंग्वेज के डेवलपमेंट में काफ़ी हेल्प की। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं vocabulary. It can well be understood that the rapid rate of change, growth and development made the English realize that their vocabulary lacked the word to express these new ideas and techniques. यह जो है it can well be understood, ये अच्छे तरीके से समझा जा सकता है कि इतनी तेजी से सारी चीज़ें चेंज हुई और ग्रोथ हुई और डेवलपमेंट हुई कि English जो है यह द English यानी English लोग जो ये रियलाइज करने लगे कि इनकी वोकेबुलरी जो है वह कम है और ये सारे नए आइडिया और टेक्निक को वह एक्सप्रेस नहीं कर सकते हैं।
Thus began another phase of rapid borrowing from Latin, French, Greek, Italian, Spanish and other language. तब इन लोगों ने क्या किया, बहुत तेजी से दूसरे लैंग्वेज से शब्द लेना शुरू किया, जिसमें Latin, French, Greek, Italian, Spanish और बहुत से लैंग्वेज थे। और English absorb word words from almost 50 different language, 50 से ज़्यादा लैंग्वेज से इन्होंने जो है वर्ड्स को एब्जॉर्ब किया, खींचा, लिया, including words from the language of Asia and Africa. Asia और अफ्रीका से के भी लैंग्वेज से इन्होंने वर्ड्स को जो है बोरो किया। Some of this borrowing are given below. नीचे जो है इनमें से जो बोरो किए गए हैं कुछ वर्ड्स दिए गए हैं। However, it is important to rem- uh, remember that there was a group which objected to this process and they came to be known as the purist. एक जो है यह भी जानना जो है काफ़ी आवश्यक है कि एक ग्रुप था जो रिसिस्ट करता था, रोकता था कि ये जो वोट्स जो है ये नहीं लिया जाए, और ये हमेशा जो ऑब्जेक्ट करते थे। तो इस ऑब्जेक्ट टू दिस प्रोसेस, तो ये जो ग्रुप थे, ये इन ग्रुप को हम प्यूरिस्ट कहते हैं। But they were unable to stop, लेकिन यह अनेबल टू स्टॉप, ये नहीं रोक सके, असमर्थ थे रोकने में। The inflow of foreign words, foreign words का जो है इन फॉलो होना यानी लेना, वो इनटू English वोकेबुलरी, English के वोकेबुलरी में आने से। Some of the borrowing in the sixteenth and seventeenth century, ये जो लैंग्वेज है जैसे लैटिन, ग्रीक के कुछ वर्ड्स हैं, एडेप्ट, अप्रोप्रिएट और भी कुछ वर्ड्स हैं, फ्रेंच के कुछ वर्ड्स हैं, हिंदी के वर्ड्स में गुरु, पंडित, सिपोय, साड़ी, ठग, ये वर्ड्स हैं, अरेबिक के वर्ड्स हैं, सुल्तान, शेख, अलजेब्रा, हशीश, ये वर्ड इटालियन के वर्ड्स हैं, पुर्तगीज वर्ड्स हैं, पर्शियन के कुछ वर्ड्स हैं, बाजार, कारवां, सोफा, शाह, दीवान, किस्मत, ये वर्ड्स हैं। स्पेनिश के वर्ड्स हैं, banana, cockroach, guitar, potato, barricade, Turkish words हैं और अफ्रीकान्स के भी कुछ वर्ड्स हैं। Grammar, a significant fact to remember is that while the vocabulary of early modern English underwent rapid changes, जो वर्ड्स हैं वो काफ़ी Modern English के अंदर जो है वो चेंज होती गई, लेकिन Grammar जो है वो पूरी तरह से कंजर्वेटिव बना रहा, दृढ़ बना रहा। ओके, वो चेंज ज़्यादा नहीं हुआ। The grammar of this phase is marked more by survival of certain uses and feature than by the introduction of new forms. इसमें नए फॉर्म्स जो है वो इंट्रोड्यूस नहीं रहे, नहीं हुए, और Grammar जो है सर्वाइवल करते रहा, बस कुछ चेंजेस हुए और कुछ यूजेस और फीचर जो है वह बढ़े।
Okay, the development of grammar was taking place in ways which did not affect the basic structure of the language. Grammar के जो डेवलपमेंट जो इस जगह टेकिंग प्लेस हुए कुछ लिए, वो ऐसे लिए कि यह जो है बेसिक लैंग्वेज के बेसिक स्ट्रक्चर पे कुछ भी असर नहीं डाले। देयरफॉर, इसलिए readers can read and interpret text of this period without much difficulty. इसलिए जो रीडर जो है इस वक्त के टेक्स्ट को अच्छे से इंटरप्रेट समझ ले बिना किसी भी डिफिकल्टी के। अब well known literary works of this period, इस पीरियड के कुछ वेल नोन जो वर्क्स हैं वो जैसे एडमंड स्पेंसर के वर्क फेरी क्वीन है और द शेफर्ड कैलेंडर, ये काफ़ी फेमस है और द फेरी क्वीन एक एपिक है, बहुत बड़ी पोएम है। क्रिस्टोफर मार्लो, इनके डॉक्टर फॉस्टस और Edward second, the Jew of Malta, Tamburlaine the Great और भी काफ़ी वर्क्स है, तो ये काफ़ी फेमस वर्क है क्रिस्टोफर मार्लो की। फ्रांसिस बेकन की एसेज है, बेन जॉनसन की वॉल्पोनी है, every man in his every man in his humour है, ये वर्क भी काफ़ी फेमस है। द अल्केमिस्ट भी एक वर्क है। बेन जॉनसन की ये वर्क हो गई। और शेक्सपियर के वर्क में जैसे King Lear, Othello, Macbeth, the Merchant of Venice, A Midsummer Night Dream, Twelfth Night, the Tempest, और भी हेनरी सीरीज के वर्क हैं, रिचार्ड सीरीज के वर्क हैं, ये सारे जो हैं ये हाँ विलियम शेक्सपियर के वर्क्स हैं। The authorised version of the Bible, authorised version of Bible जो है 1611 में किंग जेम्स फर्स्ट के द्वारा 47 स्कॉलर, आई थिंक फोर या 47 स्कॉलर्स जो है वो 6 ग्रुप्स में उन लोगों ने मिलकर ट्रांसलेट किया और यह जो वर्जन कहलाता है यही ऑथराइज्ड वर्जन ऑफ, ये आई थिंक 1607 से 1611 तक के बीच इन लोगों ने वर्क किया। ओके, तो एंड एंड शेक्सपियर्स राइटिंग और शेक्सपियर्स के जो लिखे हुए जो वर्क्स थे also helped in simplifying English, English को और आसान बनाया। The above writer of the famous Elizabethan age with their literary genius transformed the language and brought about unprecedented creativity and inventiveness in its use. यहाँ पे जो है ऊपर जो राइटर्स के नाम हमने पढ़े वो सारे एलिजाबेथन एज के हैं। एलिजाबेथन एज इसलिए कि उस वक्त जो शासिका थी, जो रानी थी, वो एलिजाबेथ थी और एलिजाबेथ 1558 से 1603 तक वहाँ की क्वीन रहे। ओके, तो इनके वर्क्स जो हैं इस लैंग्वेज को एक ऐसे मीन्स क्रिएटिव मोड पे लाए जो इससे पहले नहीं थे। लैंग्वेज को काफ़ी इन लोगों ने आसान कर दिया। During the eighteenth century, eighteenth century के दौरान Also known as the Augustan age. Eighteen century को हम ऑगस्टन एज भी कहते हैं। There is a strong sense of order and regulation in sharp contrast to the spirit of experiment and adventure of the previous two century. ये जो एटीन सेंचुरी है जिसे हम ऑगस्टन एज कहते हैं, यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सेंस था ऑर्डर एंड रेगुलेशन का, यानी किसी भी चीज के नियम का, और बिल्कुल शार्प कॉन्ट्रास्ट, शार्प मीन्स तीखा प्रतिक्रिया, एक्सपेरिमेंट और एडवेंचर। इसमें बहुत से एक्सपेरिमेंट और एडवेंचर ये हुए कि इसमें काफ़ी जो है क्रिटिसिज्म भी लिखे गए, और प्लस जो है डिक्शनरी जो है सबसे मेन जो है डिक्शनरी इसमें जॉनसन के द्वारा, सैमुअल जॉनसन के द्वारा डिक्शनरी भी पब्लिश किया गया। Okay, the need of dictionary and grammar was felt greatly during this period. इस पीरियड में इनकी काफ़ी ज़रूरत महसूस हुई डिक्शनरी और Grammar की, Grammar की Grammar was greatly during this period so the spelling could be standardize, ताकि स्पेलिंग जो है बिल्कुल एक स्टैंडर्ड हो जाए, हर जगह कुछ वेरिएशन ना हो, and correct use of grammar would become possible, और Grammar का जो है करेक्ट यूज बिल्कुल आसान हो। The often heard idiom necessity is the mother of invention, यानी जरूरत जो है जननी की माँ है। प्रूव्ड टू बी करेक्ट, यहाँ सही प्रूव हुआ। In 1755 doctor Samuel Johnson, Samuel Johnson eighteen century के ये राइटर हैं, जो ऑगस्टन एज के राइटर हैं, इन्होंने 1755 में एक डिक्शनरी पब्लिश की, dictionary of the English language, जिसमें जो है चालीस हजार वर्ड्स और उसके मीनिंग थे। The work took seven years to complete, हालांकि सेवन ईयर्स नहीं नाइन ईयर्स, ये पूरे नौ साल लगे थे इस वर्क को कंप्लीट होने में। Okay, the second need was fulfilled by eighteen century grammar grammarians, और दूसरा नीड जो है पूरा किया गया जो एटीन सेंचुरी के ग्रामेरियंस थे। उसमें से कुछ ग्रामर्स की जो बुक हैं वो ये हैं, विलियम लॉक्टन के लिखी हुई book practical grammar of the English tongue, और जोसेफ प्रिस्टली की the rudiment of English grammar, Robert Lowth की बुक जो है short introduction to English grammar, James Buchanan या या बचनन जो भी प्रोनाउंसिएशन हो, या द ब्रिटिश Grammar, और लिंडले मुरे का English grammar. These grammars had three main objectives, इन सारे ग्रामर्स के तीन जो मेन उद्देश्य थे वह यह थे। पहला, to codify the rule of English sentence structure, English sentence का एक नियम बनाना, कोडिफाई एक कोड देना, व्यवस्थित करना।
दूसरा जो था टू डिस्कस पॉइंट, पॉइंट्स को डिस्कस करना, and decides cases of divided uses, uses और उनके यूज को डिवाइड करना। और तीसरा जो सबसे आखिर था finally, to prescribe rules for correct uses, correct use के लिए रूल्स को लिखना। The foundation of English were strengthened by this, दो English का जो फाउंडेशन था वह मजबूत किया गया इस मेथड के द्वारा। Many of convention now accepted in present day, बहुत से जो है जो उस वक्त इस्तेमाल किए जाते थे वो आज भी इस्तेमाल किए जाते हैं। Originally stated in this book, this book में जो लिखे हुए हैं आज भी सेम सेम ऐसे ही इस्तेमाल होते हैं। अब कंक्लूजन देखते हैं। The 18th century grammarian shares the spirit of the age to establish order in language. 18th century के जो ग्रामेरियन थे वो एक ऐसा स्पिरिट साझा करते हैं और यह एज जो है एस्टैब्लिश करता है कि लैंग्वेज को एक सही ऑर्डर्स में एस्टैब्लिश करना। Afterward they saw a chaotic period of expansion and experiment. ये, ये लोग जो है ऑलरेडी देखे थे केओटिक पीरियड। केओटिक पीरियड मतलब आ, सारी चीज जो है व्यवस्थित ना हो, इधर हो उधर हो, तो उस पीरियड से जिसमें एक्सपेंशन यानी बढ़ रही थी या एक्सपेरिमेंट हो रही थी, उसमें इन लोगों ने काफ़ी हेल्प किया लैंग्वेज को स्टैब्लिश करने में। They felt that grammar could be means of preserving the language and consider their role as authoritative. They felt, उन्होंने महसूस किया कि Grammar जो है किसी भी लैंग्वेज को संरक्षित करने का एक अच्छा साधन है, एंड कंसीडर देयर रोल, और इसका जो रोल उन्होंने कंसीडर किया वो authoritative, but there existed difference of opinion among writer and grammarian, कि यह जो है ऑथोरिटेटिव है। ऑथोरिटेटिव यहाँ कहने का अर्थ ये हुआ कि जो Grammar जो रूल देगा उसी रूल के हिसाब से, यानी ऑथोरिटी है Grammar के पास। But there existed different of opinion, लेकिन बहुत से लोगों के अलग-अलग विचार थे अमंग राइटर एंड ग्रामेरियंस में। Okay, this story about the changes, growth and development of English largely took place within the area called the British Isle. यह जो स्टोरी है चेंजेस की, ग्रोथ की और डेवलपमेंट की जो English लैंग्वेज की है, यह ज़्यादातर जो, ज़्यादातर जो हुई यह ब्रिटिश आइलैंड के अंदर ही हुई। After the eighteen century, eighteen century के बाद the English language started leaving the shore of England. English जो लैंग्वेज है यह अठारह सेंचुरी के बाद अब जो है इंग्लैंड के किनारे को छोड़कर ये फैलने लगी।
Okay, it travel to almost all part of the world, और ये पूरे वर्ल्ड के पार्ट में जो है ये यात्रा करने लगी। And was soon to become the world language, और बहुत जल्द ही पूरे वर्ल्ड की ये एक लैंग्वेज बनी। Many socio politico political events were responsible for this, इसके लिए बहुत ही सामाजिक और राजनीतिक कारण भी उत्तरदायी थी। This the beginning of modern English two, यह Modern English टू की शुरुआत थी। The expansion and diversification of English, English का बढ़ना और डाइवर्सिटी हो जाना, विविधता होना, in the nineteen and twenty century is discussed in the next chapter. Next chapter में इसके बारे में डिस्कस किया जाएगा। आ, मैं उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी, तो आप लाइक और सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.